आप सब कर स्वागत है उमीद करते हूं कि आप सब की दुआउं कि वह जैसे अलंदिल्ला हम सब एक्दम ठीक हैं अच्छा आप सोच जो गया सब बड़ा मेकप लगा के बैठी कहां जा रही है तो मैं कहीं नहीं जा रही हूं मैं फोटोस प्रिक कर लेती घर पे आउटफिट कर सब एक निकालने के बाद बैड रिटीन होता है तो आए लिए बरता थीओं एक बना मेकप कैसे निकालती हूं और उसके बाद कौन से प्रॉड़क्ट अप्लाइ Nacht रूटिन का जिससे मेरी अप्ला आपकन पर एकणी हो已經 को भाट है और मेरी सकिन निकालने के बाद की ईसे let's start यहाँ पर मैं oil से अपना make-up remove कर रही हूँ आपके skin को जो भी oil suit करता है आप उससे make-up remove कर ले या wet wipes आते हैं make-up remove wipes आते हैं आप उससे अपना make-up remove कर सकते है तो आपको क्या रखते हैं कि make-up निकल गया? इस तरह से make-up पूरा चेहरे से नहीं निकलता है वो skin पे छूट जादा है और skin पे और जादा oil produce होता है और make-up के जो chemical है उस वज़े से acne और जादा आ जाता है तो इसके बाद भी हमको एक process जो होती है वो करना चाहिए एक regime अपनाना चाहिए अगर आप ऐसा करेंगे तो trust me आपके skin पे बिल्कुल भी pimple ने आएंगे make-up के वज़े से या फिर आपके skin पे बिल्कुल भी break-outs नहीं होंगे या skin बिल्कुल भी oil produce नहीं करेंगे क्योंकि मैं पिछले 7 days से इस तरह से अपने जब भी make-up लगा रही हूँ तो अभी अगर आप देख सकते हैं तो बिल्कुल भी acne नहीं आ रहा है तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसके बाद क्या करने हैं आप देख रहे हैं कि मैं अपने face पे oil लगा के make-up रिमूव कर लिया है लेकिन अभी face पे बहुत जादा oil रह गया है तो इसके बाद हमें अच्छे से face wash से अपने face को wash करने की ज़रूरत है उसको tone करने की ज़रूरत है और क्रीम लगाने की ज़रूरत है जिससे जो हमारे make-up के जो chemical हैं उससे हमारे skin में जो जोड़ा बहुत डैमेज होता है जो skin पे हमारे harmful effects आते हैं वो दूर हो जाते हैं और skin नरिश रहती है तो मैं प्रिफर करती हूँ अपने face पे लगाना vitamin c के products अच्छा vitamin c के बारे में आप सबने बहुत सुना होगा अगर आप search भी करें तो आप दिखेंगे से vitamin c सबसे अच्छा antioxidant होता है तो मैं कौन से product लगा दी हूँ वो मैं आपको बताती हूँ मैं यूज कर रही हूं वाव skin science की ultimate vitamin c skincare kit और बहुत ही अच्छे result देखने को मिलें इसमें का face wash है toner है serum है और face cream है और यह product 100% natural है इसमें बिल्कुल chemical नहीं है कोई color नहीं है और बिल्कुल साइड एफेक्स नहीं है तो अब हमें अपना face wash करना है और मैं यूज कर रही हूँ वाव का brightening vitamin c face wash और इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें अच्छे से मेरा face clean हो जाता है क्योंकि fingers से अगर हम अपने हाथ से wash करते हैं तो इतने अच्छे से नहीं हो पाता है और अगर हम scrub barber करेंगे तो वो भी हमारे skin के लिए अच्छा नहीं है लेकिन यह जो brush है यह बहुत soft है प्लस यह अंदर तक जाके dirt और सारे जो particles से उन्हें निकाल देता है और यह मैं आपको use करके बताती हो कैसा है तो हमने अपने face को क्या करना है हलका सा गीला किया उसके बाद यह लिया और यह बस और आप देखें कितना easy है अहां और इंज की smell आ रही है इसमें तो मुझे तो यह face wash बहुत अच्छा लगा क्योंकि यह vitamin c है मेरा favorite है और प्लस इसमें जो brush है इस वजह से देखिए कितने अच्छे से clean कर रहा है मुझे vitamin c के products बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि वह face को instant glow देते हैं और यह brush की वजह से skin अच्छे से exfoliate हो रही है तो वह natural glow और अच्छा रहा है तो मेरा face wash हो गया है और अब हमें अपने face पे लगाना है तो इसको tone करना है तो मैं उसके लिए यूज कर रही हूँ वाव का skin mist toner और यह बहुत ही अच्छा है इसमें essential oils है अलोवर extract है तो मैं इसको लेती हूँ और हमें यह अपने face पे spray कर लेना है अहां तो इससे क्या होगा skin के साथ जो हमारे pores ओपन होए थे वो अच्छे से बंद हो जाएंगे तो मैं इसके skin पे अभी रहने देना है यह दो बनिट में अपने अप एब्सॉर्व हो जाए तो इस वाश कर लिया और उसके बाद हमने उसके टोनर लगा लिया अब हमें यह तो मैं यूज करें हूँ वाव की वाइटमन सी फेस क्रीम इसमें हाइलरोनिक एसिद भी है और यह हाइडरेटिंग ब्राइटनिंग और एंटी एजिंग है तो मैं ऐसे यूज करें और देखिए कितने अच्छे से पैकेजिंग में आती है इससे ताकि आपका वेस्ट अब को यहां असे तर हम को कि अडिक आपने। एस तरह से लेंक कि अप्लाय कर लेंगे को लोगा कि तो देखा आपने अपना मेकप रिमूव करती हो और इसके बाद अपनी स्किन की चाहती है तो अब कभी भीवी आप मेशना मेक बन काले को इस करें ऐसे ना छोड़ दे फिर उसी वजह से एकने आने लगता है और अगर आप ये रिजीम रात में फॉलो कर रहे हैं मतलब आपने दिन भर मेक अप लगाया रखाया और आप रात में जब निकाल रहे हैं सोने से पहले तो आप क्रीम से पहले सिरम भी अपलाई कर सकते हैं त अगर आप देख सकते हैं तो आप देखें अभी मेरे फेस पे कोई भी एकने नहीं आ रहा है कोई भी ब्रेक आउट नहीं हो रहा है बहुत अच्छे रिजल्ट मेले हैं से इसलिए आपको रेकमेंड कर रही हूं और मुझे आपसी ये कहना था कि जिस तरह से आप मैंने मेक कितना भी ये प्रड़क्ट सपाशे कहने अच्छाव श्रास लगा है तो आपके पेशा पर संद्स दूब आएकार और आपने आप Darum यह वाओ के वाइटमेंसी प्रड़क्स इसलिए रेकमेंड कर रही हूँ क्योंकि मुझे काफी अच्छे लगे मैं भी काफी टाइम से अच्छे तून रही थी प्लस सिरम देख रही ती मुझे अभी तक मैंने कोई भी ट्राइ नहीं किया था जब मैंने यह ट्राइ किया पढ़ सकते हैं अबर आपको ठीक लगें तो ठीक है नहीं तो कोई बात नहीं आप कोई भी प्रोड़क्त लें लेकिन मेकप इस तरह से ही नहीं लेकिन कोशिश करें वह सेल्फट फ्री हो सिलिकॉन फ्री हो जादा उसमें केमिकल्स ना मिले हो और सासाथ डाइट में वाइट कोई नए रिव्यू के साथ और कोई नए व्लॉप के साथ या कोई नए नहीं कोई चीज के साथ जो भी होगा आपके साथ शेयर करूंगी अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को प्लीज लाइक करें और अल्ला आपिस